Now we are starting question number 20 exercise 9.4. In a bank principal increases at a rate of R% per year. सारी इंफोरमेशन, सारी क्रिटीकल इंफोरमेशन इसी लाइन में चुपी हुए है. In a bank principal increase, जो principal है वो increase होता है किस रेट में? Rate of R% per year. तो आपके पास देखिए इंफोरमेशन क्या है? कि जो principal में increase होता है, यानि कि DP अपकोर में DT, टाइम के respect में increase हो रहा है, वो equal to क्या है? R% किसका होगा? जो पैसा आपने लगाया, वहाँ पे money लगाया, money यानि आपने जो principal लगाई है, O P, ये इसके इकपल रहेगा. एक बात तो ये हमें information पहली line पे मिल चुकी है, अच्छा दूसरी information एक ओर देखिए, find the value of our if rupees 100 double, देखिए जब किसी बंदे ने सुरू सुरू में वहाँ पर 100 rupees लगाया, आज माली जी आप 100 rupees लगाने जा रहे हैं, तो आपका time तो अभी 0 है ना, और आपने लगा कितना दि और आपका principle कितना हो जाता है, 200 हो जा रहा है, बात समझ रहें, तो प्ली आपके पास 200 हैगा, ये critical value जो तीनों हमने निकाली है इसमें से, बस यही इसमें put करनी है, और answer आ गिया, चलिए solve करते हैं, तो dp upon में dt equal to हमारे पास है according to given information, जो information इसने हमें दी है, उसके according अगर हम लेके चलें, तो ये वाली बात है, मतलब जो rate, जो increase है principle में, वो r% of p है, तो अब देखिए वही है, dp upon में dt equal to r% को आप क्या बोलते हो, r por 100 p, ये बात है इसमें, अगर हम separating का variable करेंगे, तो p किसके नीचे आना चाहिए, dp के नीचे, तो p को आप यहाँ से हटा दीजिए, और यहाँ पर dp के नीचे लाइए, और dt यहाँ चलेंगे, integrating both side, आप दोनों side का integrate करेंगे, तो इसका क्या आजाएगा आपके पास, log p, और यहाँ पर क्या option आएगा आपके पास, r upon 100 तो constant है, ये तो बाहर आजा रहे है, आपके पास 1 का क्या हो जाएगा, t plus log c, बात समझ म आ रही यहाँ तक, ठीके, अब इस side आ जाईए, तो देखिए जब आपने यह option कर लिया है, तो अब log c उधर से इधर लेके आईए, ठीके, तो हमारे पास option हो गया है, log p minus log c equal to r upon 100 t, अच्छा, minus में log की property क्या होती है, मैंने आपको समझाया था, तो ये क्या हो जाएगा, log p upon c equal to r upon 100 t, बात समझ रहे हो न, minus में upon में आ जाते है, अच्छा, लोग दूसरी side जाके क्या हो जाते है, exponential form में चले जाते है, तो p upon c equal to e to power r upon 100 dot t, बात समझ में आया, अब ये जो c है, अगर आप cross multiply करेंगे, तो c यहाँ पर आ जाएगा, तो p equal to आपके पास ये general equation आ गई है अब हम इसमें क्या करेंगे, values को put करेंगे, देखिए एक बार ये वाली values, एक बार ये वाली values कितना simple, तो e kia p where t equal to 0, और p equal to 100, ये वाला option हमने यहाँ पर लगा है, तो t की जगे पर यहाँ 0 रखेंगे, और p के place में 100, 100 equal to c, e की values r upon 100, और यहाँ पर रख लिए 0, 0 से इसक कितना आ जाएगा, e की power 0, और किसी की भी power 0 क्या होती है, 1, तो ये option आपके पास कितना आ गिया है, 1 आ गिया, c equal to आपके पास 100 आ चुका है, अब आप दूसरे option में आ जाएगे, अपकी बार आपको t equal to 10, और p equal to 200 चाहिए, तो आ जाएगे, फिर से where, t equal to आपके पास 10, और p equal to आपके पास है 200, तो आपके पास है, ये 200 आगिया, तो t आपने 10 रखना है, ठीक है, तो चलिए फिर से रख लेते, अपकी बार t के place में आपको 10 रखना है, और t के place में 200, equal to c, और e की power यहाँ पर आपके पास आगी है, r upon 100, बात समझे आ लिए, और t के place में क्या रखना आप 10, 10 रख लिया, 10 से 10 कर जाए, r upon 100 रिख लूँ, तो यह हो गया, r upon 10, r upon 10 मैंने यहाँ पर लिख लिया, ठीक है, यह हो गया है, यह, अच्छा, c कितना था, c 100 था, तो c के place में आप कितना रखिए, 100, अब अगर 100 को आप यहाँ पर लेके जाएंगे, ब्रदर, विसके आप ओन में आएगा, और 200 को जब आप 100 से डिवाइट करेंगे, क्या आएगा, आपके पास 2 आजाएगा, तो यह आप गिया है, आपके पास 2 equal to e to power r upon 10, देखिए, जब लोग यहाँ से गया था, exponential form है, exponential form यहाँ पर आएगी, तो यह क्या हो जाएगा, लोग 2, और लोग 2 क values वो क्या दे रहा है, लोग 2 की values उसने हमें given कर रखी है, 0.6931 equal to r upon 10, आप cross multiply कर लीजे, तो आपके पास option हो गया है, r equal to, और 10 कि यहाँ multiply करोगे, ध्यार है न, point A किदर की सब्सक्राइगा, 6.931%, यह आपकी r आजुकिया, required answer है, I hope you enjoyed this video, आपको यह वीडियो अची लगे हो भी, बहुत simple method इसमें हमने applicable करा है, अगर आपको यह अच्छा लगता है, please हमें like कीजे, share कीजे, subscribe कीजे, और हम 5 या 5 से ज्यादा वीडियो daily upload करते है, तो हमारे साथ बने रहे और बने रहने के लिए, thank you, thank you very much.